Mukhar Samwad की ओर से आप सभी पाठकों और दर्शकों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। 2023 आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति लेकर आए।
कांग्रेस की स्थापना के आज 137 वर्ष पूरे हो गए। कांग्रेस के स्थापना दिवस के अवसर पर राज्यवासियों को, देशवासियों को मैं अपनी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और कहना चाहता हूं कि जिस उद्देश्य के तहत कांग्रेस की स्थापना हुई थी, उसके तहत हम लोगों ने भारत में आज़ादी पाई। आज आवश्यकता है फिर से कांग्रेस के नेतृत्व में सामाजिक समरसता को बनाए रखने की, और जिस प्रकार कांग्रेस के नेता राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हैं, आप सभी से अपील है कि उनका भरपूर सहयोग और समर्थन करें। और कांग्रेस का जो विचारधारा है, गरीबों को, मजलूमों को उनका हक दिलाना, उसी उद्देश्य के तहत आज हम स्थापना दिवस मनाएंगे और लोगों को शुभकामना देते हैं।
राजद और जदयू के साथ बिहार की सरकार चल रही है, लेकिन राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर सिंह ने नीतीश कुमार को उनके खिलाफ चुनाव लड़ने की चुनौती दी है। वहीं नीतीश कुमार की ओर से हेलीकॉप्टर खरीदने पर सवाल खड़ा किया है।
बिहार में जो भी हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज रहा है उसके यात्रा के विवरण को निकाल लीजिए। एब्सोल्यूट 90% से एबव अकेले मुख्यमंत्री ही इस्तेमाल किए हैं, उनके कोई कैबिनेट के सहयोगी और दूसरे लोग इस्तेमाल नहीं किए हैं, 10% से भी कम। मुझे अच्छी तरह से मालूम है कि उप मुख्यमंत्रियों को शायद कभी कभार विशेष परिस्थितियों में कभी मिला होगा तो मिला होगा, नहीं तो ज़्यादातर वह भी रोड से ही जाते थे। एक व्यक्ति के व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए इतने महंगे हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज खरीदने के औचित्य पर सवाल है। सवाल हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज के खरीद पर सवाल नहीं, महंगे पर। ठीक वैसे ही गाड़ी इनोवा भी होती है, गाड़ी फॉर्च्यूनर भी होती है और गाड़ी मर्सिडीज भी होती है। बिहार में जो गरीब राज्य है, इसीलिए यहाँ पर अधिक से अधिक मंत्री और मुख्यमंत्री फॉर्च्यूनर और स्कॉर्पियो तक परमिशन मिलता है। खरीद सकते तो हैं, उनको पावर है, चाहे तो 2 करोड़ का मर्सिडीज खरीद लेगा मुख्यमंत्री, कौन रोकेगा? जब 350 करोड़ का हेलीकॉप्टर हवाई जहाज खरीद सकता है तो 2 करोड़ का मर्सिडीज भी खरीद सकता है। लेकिन लोक लिहाज, लोकतंत्र चलता है, सरकार चलती है लोक लिहाज से। एक गरीब राज्य है, यहाँ पे आप हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज की जरूरत नहीं थी नए की, फिर भी सुरक्षा कारणों से अगर लगता हो कि जरूरत है तो वो 20, 30, 40, 50 करोड़ में खरीद लेते। 25-50 करोड़ का भी बहुत अच्छा हेलीकॉप्टर हवाई जहाज दोनों मिलके मिलता है। और जिस हवाई जहाज को खरीदने की बात कर रहे हैं वो हवाई जहाज तो बिहार में मात्र 3 जगह ही उतरेगा पटना को छोड़ करके, पूर्णिया, दरभंगा और गया। तो फिर ये इतनी महंगी हवाई जहाज का इस्तेमाल क्या होगा? करीब 250 275 करोड़ का हेलीकॉप्टर हवाई जहाज, और हेलीकॉप्टर भी जो 20-25 करोड़ में खरीद सकते थे उसको भी 70, 75, 80 करोड़ में खरीद रहे हैं। तो ये सीधे सीधे राजकोष का दुरुपयोग के सिवा कुछ नहीं है। वैसे ही जैसे पटना में म्यूजियम रहते ही एक नया म्यूजियम बना दिया इन्होंने, पटना में विधानसभा रहते हुए भी एक बड़ी बिल्डिंग बना दिया विधानसभा में। ये सारे पैसे का जो दुरुपयोग है, ये बिहार के किसान रोड पर झक मार रहे हैं, जिनके पास मंडी नहीं है, जिनको खेतों में डालने के लिए फर्टिलाइजर नहीं है, और आप कह रहे हैं कि हम 350 करोड़ के हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज पे चढ़ेंगे। और ये भाजपा और जदयू का ये सवाल बना रहे हैं, ये मानसिक दिवालियापन है, मैं बता रहा हूँ। पिछली बार भी अपनी मर्जी से छोड़ के नीतीश कुमार आरोप लगाते हुए गए थे, और आगे क्या आरोप लगा के चले जाएंगे कि भगवान मालिक है।
मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।